भारत श्री लंका टी ट्वेंटी सीरिज का तीसरा और निर्णा एक मुकाबला आज शाम साथ बजे से राज़कोट के सोरोष्ट्र किर्केट ट्रेडियम पर खेला जाएगा इस मैच का नतीजा सीरिज का रिजल्ट चाय करेगा अभी टीर मुकाबलों की सीरिज एक-एक की बराबरी पर है ऐसे मेच टीम इंडिया पर श्री लंका से पहली पर अपने घर में सीरिज हानने का खत्रा मंड़ा रहा है भारत ने चार साल पहले 2019 में अपने घर में दीप्शिय सीरिज गवाई थी जब उसे अस्टेलिया ने दो से हराया था उसके बार से भारत ने अपने घर में लगातार 11 सीरिज जीती है यदि भारतिय टीम यह मुकाबला जीत लती है तो गह श्री लंका से लगातार पांचवी बार T20 सीरिज जीत जाएगी यदि हारदिक की कप्तानी वाली भारतिय टीम हारती है तो वह पहली बार सीरिज गवादेगी दोनों टीमों ने भारत में अब तक 5 दिपश्ये सीरिज खेली हैं चार भारत ने जीती हैं एक बराबर रही है यदि भारतिय टीम यह मुकाबला जीत लती है तो वह श्री लंका से लगातार पांचवी बार T20 सीरिज जीत जाएगी यदि हारदिक की कपतानी वाली भारतिय टीम हारती है तो वह पहली बार सीरिज गवादेगी दोनों टीमों ने भारत में अब तक 5 दिपश्ये सीरिज खेली हैं चार भारत ने जीती हैं एक बराबर रही है यदि भारतिय टीम यह मुकाबला जीत लती है तो वह श्री लंका से लगातार पांचवी बार T20 सिरिस जीत जाएगी यदि हारदिक की कपतानी वाली भारतिय टीम हारती है तो वह पहली बार सिरिस गवा देगी दोनों टीमों ने भारत में अब तक पांच दिपशिये सिरिस खेली हैं चार भारत ने जीती है एक बराबर रही है यदि भारतिय टीम यह मुकाबला जीत लती है तो वह श्री लंका से लगातार पांचवी बार T20 सिरिस जीत जाएगी यदि हारदिक की कप्तानी वाली भारतिय टीम हारती है तो वह पहली बार सिरिस गवा देगी दोनों टीमों ने भारत में अब तक पांच दिपशिये सिरिस खेली हैं चार भारत ने जीती है एक बराबर रही है